तो महादेव ऐप को एक बड़ा मुद्दा भारतीय जनता पार्टी छत्तीसगढ़ के चुनावों में बना रही है और सीधा भूपेश बघेल पर भ्रष्टाचारी होने के आरोप बीजेपी की तरफ से लगाए गए हैं। छत्तीसगढ़ में आज जिन 20 सीटों पर वोटिंग हो रही है, वहाँ पिछले चुनाव में कांग्रेस ने 18 सीटों पर बाजी मारी थी, लेकिन पूर्व सीएम Raman singh राज्य में फिर बीजेपी सरकार बनने का दावा कर रहे हैं। Raman singh ने कहा कि बीजेपी आज की 20 सीटों पर 14 से 15 सीटों पर कब्जा करेगी। वहीं cm bhupesh baghel ने कहा कि कांग्रेस जनता के हित में उसके साथ खड़ी है।
भारतीय जनता पार्टी प्रथम चरण में बस्तर और राजनांदगांव को मिला दे तो 20 सीटों के साथ हम पहले चरण में ही बहुमत की दिशा में आगे बढ़ेंगे और 14 से 15 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी पहले चरण में और दोनों चरण मिला के स्पष्ट बहुमत के साथ भारतीय जनता पार्टी की सरकार छत्तीसगढ़ में बनने जा रही है।
वजह क्या है जो आप
करप्शन बहुत बड़ा मुद्दा छत्तीसगढ़ में है। मुखिया यदि खुद भ्रष्टाचार में लिप्त हो जाता है, जुआ सट्टा अपराधियों से पैसा लेने लगता है, 509 करोड़ का ट्रांजैक्शन को प्रमाणित किया है ईडी ने, इससे बड़ा और क्या प्रमाण मिलेगा कि इनके सचिवालय के तीन-तीन अधिकारी इससे लिप्त हैं, उनको पैसा मिलता है। उनका बयान जो आया है सोनी का, जो महादेव ऐप का प्रमुख है, संचालक है, कि मैंने 509 करोड़ 508 करोड़ रुपया भूपेश बघेल को दिया है, पाँच दशमलव सात यानी पाँच करोड़ सत्तर लाख रुपया जब्त हुआ है, और वो हैंडलर था जिसको किया गया, उसके बयान पे भी आया है कि बघेल नाम के व्यक्ति को हमने पैसा दिया है। तो
वो कह रहे हैं कोई सबूत नहीं, डॉक्टर साहब वो कह रहे हैं कोई सबूत नहीं है इसका।
इससे अब क्या भूपेश के हाथ में नोट दिखाएँ?
बघेल साहब कह रहे हैं कोई सबूत ही नहीं है उसका।
इससे बड़ा और प्रमाण कोई हो सकता है दुनिया में?
आम जनता के हित में छत्तीसगढ़ कांग्रेस हमेशा खड़ी रही है और कांग्रेस को ही आपका आशीर्वाद मिले, आपका वोट मिले, ये अपील करता हूँ।
जिन बीस सीट पर आज चुनाव आज चुनाव उनमें से कुछ में से कुछ नक्सल प्रभावित लेकिन लोगों में लोगों काफी उत्साह उत्साह नजर आ रहा है सुबह से लेने।
पाँच साल जो हम लोग काम किए हैं उसे नक्सलवाद बहुत पीछे हट गया है और यही कारण है कि जो सड़क के किनारे मतदान केंद्र थे, अब अंदरूनी जो गाँव है वहाँ मतदान केंद्र खोले गए हैं। अपने ही गाँव में लोग अब मतदान करेंगे। तो इस समय जो नक्सल प्रभावित क्षेत्र है, अंदरूनी क्षेत्र है, वहाँ ज़्यादा से ज़्यादा मतदान होना, होने की संभावना है। पहले तो बड़ी बड़ी घटनाएँ होती थी, अब कुछ छुट छुट घटनाएँ हो रही है। मैं समझता हूँ कि आगे ये भी बंद होगा। नक्सलवाद बहुत पीछे हट गया है और हमने कंट्रोल करने में राज्य सरकार को सफलता मिली है। आगे भी आप सबका सहयोग और समर्थन मिलेगा तो निश्चित रूप से नक्सलवाद समाप्त होगा।